इस वीडियो के मदहम से मैं पॉर्टो पैट के एस्टेंड तूल के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसका के शॉर्ट और एक्स होता है यह मोडिफाई तूल बार के अंदर आता है एस्टेंड गमाड लेने के बाद सबसे पहला हमें यह दिखता है एक्स्टेंड, सेलेक्ट औबजेक्ट और मोड यह अगर नहीं दिखेगा तो आपको यह वाला ओप्शन दिखेगा अगर यह ओप्शन दिखता है तो उसके अंदर मोड पर क्लिक करने पर यहां मेरे सामने अगला ओप्शन यह खुलेगा जिसके अंदर फिर से दो ओप्शन होंगे क्विक और स्टेंडर्ड यदि आप क्विक सेलेक्ट करते हैं तो वो आटोकैट के मेमोरी में क्विक स्टोर हो जाएगा और जब भी आप खुलिएगा तो यह वाला ओप्शन दिखेगा अगर स्टेंडर्ड आपने सेलेक्ट किया तो स्टेंडर्ड ओप्शन मतलब भी सेलेक्ट होगा और फिर से पहला ओप्शन से शुरूप होगा कि यह अगरी इस्टेंडर्ड आप लोग में सेलेक्ट किया है तो आपका ओप्शन यह वाला भी खायेगा चलिए इसे प्रैक्रिकली और्टोकैट के मादून से समझते हैं कि आखिलकार इसमें हो क्या रहा है कि मैंने यहां दो प्रैंग यहां सबसे पहले मैं बात करता हूं यह पहले वाली प्रैंग कि मेरा कुछ इस तरह का पिक्चर है जो की तू डाइमेशना है कि मैं यहां एक्षेंड कमाड लोंगा कि यहां एक्षेंड का कमाड जो है आप देख सकते हैं एक्षेंड कमाड लेट क्लिक से मैं यहां से सेलेक्ट करूंगा और कमाड लाइन पर यदि इस टाइप करूंगा तो एक्षेंड कमाड मेरा सेलेक्ट होगा तो मैं यहां से लेट क्लिक करके करता हूं इसे यह मोड़ लेक्ट करने के लिए का यानि मैं मोड़ लेक्ट करूंगा तो इस टेंडर होगा मैं देखता हूं इसके अंदर कौन सा मोड है मैं इंटर किया अब देख सकते हैं बाउंडरी फिन्स प्रॉसिंग मोड प्रोजेट और एज यह वळा ओप्पशन जो था मेरा स्टेंडर ओप्शन है तो पहले अदेश चुके हैं हैं तो सबसे कुछ आले मैं बाउंडरी एश कि बात करता हूं मैंने बाउंडरीेस को स्रह किया तो बाउंडरीस करने का मगलब कि आप जो भी इस सेलेक्ट की देगा उसके एलॉंग यह वहां तक एक्स्टेंड कर देगा सपोर्ष मैंने बार्डरी इस इसको सेलेक्ट किया ओके अब इंटर में चलता हूं यहां पर मैंने अब देख सकते हैं यह जो लाइन मैं एक्स्टेंड हो चुका है अब टू इस लाइन जो मैंने इसेलेक्ट किया था इसको संजाने के लिए फिर से मैं एक्स्टेंड कमाड़ लेता हूं । मैंने इस्टेंड लिया इंटर किया वापस मैंने boundary age लिया अब की बार मैंने boundary age इसको select किया इंटर किया अब इसको मैंने extend कर लिया फिर से मैं अगे select करता हूँ आप देख सकते हैं मेरा जो outer limit है line का वो इसी line तक लिये रह गया लेकिन इसमें boundary चुपी मैंने इसको मतल सेलेक्ट किया था तो boundary इसको select किया था तो अपरे सकते हैं यह वारा line यहां तक यह select हो चुका है अब मैं next option के तरह बढ़ता हूँ वापस मैं वही चला जाता हूँ next option फिर से extend इंटर किया फिंस फिंस यह कहने का मतलब है select object to extend पहले तो मैं object select करूंगा जहां तक यह select होना है तो माल लिया जै मैंने object select किया किसको select किया यह माल लिया जै मैं यहां तक extend करना चाहता हूँ यह फिंस नहीं हो और मैं यह फिंस फिर से मूंगा मैंने extend किया इसको फेंस के लिए सबसे पहले जहां तक मुझे एक्स्टेंड करना है वो अबजेक्ट सेलेक्ट करनी हो मैंने इसको सेलेक्ट किया इसको सेलेक्ट किया इसको सेलेक्ट किया इसको सेलेक्ट किया और इसको सेलेक्ट किया कि अब मैं कमांड यूज़ करने का रहा हूं उसके बाद मैं इंटर करता हूं तो आप देख सकते हैं यहां ऑप्सन में मुझे दीख रहा है मैं यहां की करूंगा मैंने यहां की किया अब जैसे-जैसे करने के बाद कि इसकी जैसे जैसे मैं मौस को एक्स्टेंड करता जाऊंग वैसे वैसे मेरा यह एक्स्टेंड होता जाएगा मैंने दिसे मैंने लिया आप देख सकते हैं यह कितनी आसानी से मेरा ड्रो वो चुका है यह वाली यह वाली लाइन यह वाली यह वाली अब देख सकते कि आसानी सब्सक्राइब आइस टैरेक्षन में मैं इस इस पॉइंट पर नहीं हूआ कि यह फ्टिंट में गफ़ायं के बार जांए कि इस एहां यह टो से यह यह अप्लिकेवल हुआ और इसने एक्स्टेंड कर दिया उसे हैंस के मदब से तो यह हम कंप्लिक्स फीडर में इसका हम यूज कर सकते हैं चलिए मैं इसे रिखाता हूं हें हें सबसे पहले हैं हमको एक्सेंड लेना है कि सबसेंड अब चलिए मैं कमांड पर मुधा हूं सबसेंड कर दो इसके बाद मुझे क्या करनी है और उबजेक्ट को इसके एराउंड जहां तक object को extend होनी है मैंने इस object को select किया यह वाला object से यह वाले को select किया यह वाला select किया और मैंने यह वाला से लेक किया उसके जी इंटरे करता हूं मैं जाता हूँ फेंस पर मैं क्लिक करूंगा पहला मैं लिफ ट्लिक करूंगा उसके बाद मौस की साड़े पर मैं इसे लाइम को बढ़ाता चला जाता हूं मौणने के लिए फिर एक left click करूंगा फिर यहां से मुझे मौणना है एक left click किया यहां से मुझे मौणना है एक left click मौणना है left click उसके बाद मुझे इंटर कर नहीं है तो यह इस तरह से वर्ड करता है आपने देखा कि इसमें जो है हम अब्जेक्ट सेलेक्ट पहले करते हैं जहां तरह इस्टेंड कर डिंग है और उसके बाद एक लाइन के मदद से किस तरह से complex figure भी अगर मैंने सामने हो तो एक एक नहीं pick out करते हैं और लाइन के मदद से और एक लाइन को extend किया जा सकता है चलता हूँ मैं अगला option के तरफ फिर से मैं वापस आता हूँ एक्स्टेंड इंटर्ण फिन्स अब क्रॉसिंग क्रॉसिंग में क्या होता है यह लाइन और यह लाइन चुकि पहला क्रॉसिंग दोनों के पहला क्रॉसिंग जो है इस लाइन और इस लाइन केवल क्रॉसिंग को मिला दो एड्जेसर्ट लाइन को यह काम करती है मनली यह हम और यह दो एड्जेसर्ट लाइन के को यह सील करने में काम आता है तो होज मैं फर्स्ट कॉर्नर को सिलेक्ट करता हूं यहां मैंने सिलेक्ट कर लिया इससे क्रॉसिंग मैंने सेलेक्ट किया यह आपको ऑबजेक्ट के तरफ इसको क्लिक करते हुए आगे बढ़नी है यह आटोमेटिक सेलेक्ट होता चला जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं यह यह आटोमेटिक सेलेक्ट होता चला जा रहा है यहाँ पर करने के लिए यहाँ पर जो है मुझे वह अबजेक्ट की जरूरत नहीं पड़ती है जो कि यह जहां तक मुझे एक्सेंट करनी है इसमें एक लिमिट होता है कि केवल एडजेसंट एडजेसंट प्रॉसिंग या पर कर सकते हैं एडजेसंट लाइन के भी आपको यह एक्सेंट करने की काम में आता है एक और मैं इसे फिर से करके दिखाना चाहूंगा एक्सेंट को आपको माल लिया यह सारे के सारे बाद चौटे-चौटे लाइन को अब इसे प्लैन तक होगा यह अगरा लाइन तक एक्सेंट होगा तो मैं यहां क्लिक करता हूँ लेफ्ट क्लिक और इसको माउस के मदद से मैं आगे बढ़ता हूँ लेफ्ट क्लिक या आगे बढ़ता हूँ फिसके मैंने लिया इसको प्रॉसिंग फिस्ट कॉर्णर को सेलेक किया आगे बढ़ता हूँ फिर से इस वाले आउप्शन में मैं आगे बढ़ता हूँ इस वाले आउप्शन में आगे बढ़ता हूँ अगले आउप्शन में आप देख सकते हैं कितने मज़े से मैंने यह पूरा का पूरा मदलब गया इसके मदल से आपने यहां पूर्टो केट के एक्स्टेंट पूरा को देखा इसमें आपने वो अप्शन देखा जो की 2D ड्राइन के लिए अप्लिकेबल होता है अब हम नेक्स्ट आप्शन के तरफ चलेंगे जो इसी का पूर्जेक्ट वाला आप्शन है वह 3D के लिए 3D पिक्चर के लिए अप्लिकेबल होता है चलिए बित्रें तमझने के लिए मैंने आटो कर में एक 3D ऑप्जेक्ट को क्रियेट किया है जो की वाइडल शेट का है इसके तीन फेस पर 2D ड्राइन बना हुआ है जो आप देख सकते हैं तो फेस पर ये फ्रांट में ये और रेप्ट में ये अब मैं यहां एक्स्टेंड के उर्धिक वाले ऑप्शन को देखूंगा इसमें कैसे वर्ट करेंगा सबसे पहले मैं एक्स्टेंड कमांड बोनगा इसका शॉट्ट फर्म होता है इस एक्स मैंने एक्स्टेंड कमांड लिया अब मूड सेलेक्ट मुझे करना है सेलेक्ट औबजेक्ट और मूड तो मुझे मूड के तो यहां सेलेक्ट करना नहीं है इसलिए मैं आगे बढ़ता हूं कि पूर्जेक्ट मैं पूर्जेक्ट के पर क्लिक करूंगा इसके अंदर नान उसी और भी मैं नन को किंग करता हूं नन में आप देख सकते हैं मैं फर्स प्लें टॉप यू में देखता हूं तो आप देख सकते हैं नन में प्रोजेक्ट नन अब देख सकते हैं इसमें यह वर्क कर रहा है इसके में इसके में भी वर्क कर रहा है यह चुकी 3D ड्राइंग है इसलिए थोड़ा सा इसमें आपको भ्यान देकर इस कमांड पर यूज़ करना होगा यहां पर यह चुकी लाइन छोटा है इस वज़े से यह यह वर्क नहीं किया कि अब मैं सेकेंड वाले प्लीन पर आता हूं कि फिर से मैं एक्स्चेंड कमांड दूंगा मोड मुझे नहीं लेना है इसलिए मैं आगे बढ़ता हूं मैं पूर्जेक्ट में नंग सेलेक्ट करता हूं अब देख सकते हैं यह लाइन चुकी कि इस लाइन के ठीक सामने यह नहीं है इस वजह से इस पर यह वर्क नहीं कर रहा है मैं इस लाइन को देखता हूं वर्क कर रहा है यह इस लाइन में भी वर्क करेगा देख रहे हैं कि यह वर्क कर रहा है इस लाइन में मैंने खीट कर दिया अब इस पेस में भी अट्राइक कर सकते हैं मैं फिट से लेता हूं अब देख सकते हैं यहां भी वर्क कर रहा है अब मैं पूर्जेक के अंदर यूसी वाले ऑप्शन के तरफ बढ़ेंगा कि यूसी एस वाले ओप्शन में बढ़ने से पर लेए यूसी एस के बारे में बटाना चाहना हूं झानग कि इसके अंदर होता क्या है कोई भी ड्राइन जो बंती है वो एक्स और वाई-क्स के लॉंग ही बंती है इतने भी बेइंग बनेगी वो एक्स और वाइक्सिस के लोग बनेगी और जेद एक्सिस वो उसका डेफ्ट या हाइट के लिए होता है सपोर कोई UCS आइकन इस धंग से को जिसका ये वाला एक्स एक्सिस को रिपर्जेंट करता है लाइन दूसरा ये वाइक्सिस को ये तीसरा जेद एक्सिस को तो एक्स एक्सिस और वाइक्सिस के लोग जो प्लेंड होगा वो UCS का ड्रोइंड प्लेंड होगा इस कमांड के लिए वही प्लेंड अप्लिकेबल होगा जो की एक्स और वाइक्सिस के लोग प्लेंड होगा चलिए इस और प्लेंड में देखते हैं यहां पर आप देख सकते हैं एक्स एक्सिस ये और वाइक्सिस एक्सिस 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 जो की हाइक में लिया हुए है हर किसी में जेड एक्सिस होगा तो यह ओप्सन जो है के वल्ट एक्स और वाइक्सिस वाले ही प्लेंड पर अप्लिकेबल होगा चलिए इसे देखते हूं मैंने extend command लिया और extend command के बाद यहां दो चीज मेरे पास आया select object और mode मुझे mode यहां नहीं लेना है object को select कर दी है मैं यहां object select करता हूँ कि आपको हो सकता है object select करने में दिकत हो सकती है तो चलिए इसके लिए हम इस object को इनाग हाइड कर लेते हैं हाइड अब्जेक्ट जो कि टेंपूरली हाइड होगा मैंने हाइड कर लिया फिर से यहां मैं extend कमांड लेता हूँ सबसे पहले object जहां तक ही extend होना है वो object मैंने select किया इंटर किया अब यहां से वापस project को मैं select करूंगा और यहां से मैंने UCS को select कर लिया अब जियो ही इस पर आगे बढ़ियेगा तो अब देश सकते हैं जो टोक प्ले अथा उस पर मेरा यह वाप कर रहा है यदि यही कमांड मैं यहां पर यूज करूंगा फिर से मैं वो कमांड लेता हूँ object को select मैंने किया ओके इंटर किया प्रजेक्ट मैंने select किया UCS को select किया अब यहां देख सकते हैं यह वर्ट यहां नहीं कर रहा है सेम कंडिशन यहां भी होगा अब्जेक्ट सेलक किया इंटर किया प्रजेक्ट के अंदर अब यहां देख सकते हैं यह वर्ट यहां नहीं कर रहा है अब इस कमांड से मैं बाहर आ जाता हूं अब मैं वापस पहले वाले पुजिशन पर आ जाता हूं मैं पहले वाले पुजिशन पर आ जाता हूं अब मैं तीसरे ओप्शन के तरफ बरोगा जो जो ब्लू का ओप्शन है यह वह ओप्शन है जिसके अंदर हम हर व्यू में जाकर आडिकिंग कर सकते हैं कि एक्स्टेंट सेलेक्ट औबजेक्ट मुझे औबजेक्ट सेलेक्टर नहीं है आहां से कि वापस यह प्रावलिम कर रहा है मैं ठीसी से हाइन करूंगा आई गावड़ इंटर एक्स्टेंट मुझे करने है अगर सेलेक्ट किया एक्स्टेंट में मैं गया व्यूं के अंगर ले सकते हैं इस व्यूं में जाकर मैं एक्स्टेंट आसानी से कर सकता हूं इसे फिर मैं दूसरे अब्जू में जाऊंगा वापस मैं आया दूसरे भी में आया फ्रॉंट इस से प्रॉजेक्ट के अंदर व्यूंग व्यूंग चलिए फिर से मैं कमाड लेता हूं आप देख सकते हैं यहां यह एक्स्टेंड हो रहा है अब मैं लेट व्यू कुलूंगा लेट व्यू को वापस फिर से एक्स्टेंड कमाड अब्जेक्ट को सिलेख किया जहां तक एक्स्टेंड होना है इंटर अब्जेक्ट के अंदर जाना है अब देख सकते हैं यहां अब यहां था मेरा एक्स्टेंड कमाड आशा करता हूं यह एक्स्टेंड तूर्द बार या कमाड आप लोको समद में आ गया होगा थैंक्यू यहां